दोस्तों नमस्कार, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर वीडियो की इंफॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप भी रात होने से पहले ये पांच काम नहीं करते तो सारी जिंदगी आपको पछताना पड़ सकता है। खासकर आधी रात के समय ये काम तो गलती से भी मत करना। दोस्तों सोना हम सभी के जीवन में बहुत ही आवश्यक है। हम सब सोने के लिए रात का समय उपयुक्त मानते हैं और अक्सर उसी समय सोते हैं जब हम अपने सारे कामों को निपटा लेते हैं। लेकिन इसी बीच कई सारे ऐसे काम होते हैं जो कि आपको रात में सोने से पहले कर लेना चाहिए। आपको बता दें, पति पत्नी से जुड़े और बाकी सभी कामकाज रात में सोने से पहले कर लेना बहुत ही अच्छा माना जाता है। इसी के साथ ही आज हम आपको एक ऐसा काम भी बताने वाले हैं जो देर रात तक कभी नहीं करना चाहिए। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों नंबर वन, प्रेम संबंधों के लिए वैसे भी समय कोई भी निर्धारित नहीं किया गया है, लेकिन खासतौर से रात का समय इस काम के लिए अशुभ माना जाता है। आपको बता दें, प्रेम की लालसा और इच्छुक भावनाएं रात 12 बजे से सुबह 6 बजे तक बढ़ती हैं और आनंद भी कई गुना मिलता है। लेकिन 12 से दो बजकर पचास मिनट तक ही प्रेम संबंध बनाने चाहिए और इसके बाद का समय इन कामों के लिए बहुत ही अशुभ माना जाता है। ऐसी गलती आप कभी ना करें। जितना जल्दी हो सके प्रेम संबंध बनाने के लिए रात तीन बजे से पहले कर लेना चाहिए। इसके बाद कभी नहीं, नहीं तो परिणाम बहुत भयंकर हो सकते हैं, क्योंकि सुबह तीन बजे के बाद का समय शुभ मुहूर्त होता है। ऐसे मुहूर्त में भगवान की आराधना की जाती है, ना कि इन कामों के लिए। इसीलिए रहें सतर्क। दोस्तों नंबर टू, बड़े बुजुर्गों ने इस बात को कई बार दोहराया है कि रात में सोने से पहले हाथ पांव मुंह धो लेना चाहिए, नहीं तो खतरनाक नकारात्मक ऊर्जा के संपर्क में आने पर व्यक्ति बीमार पड़ सकता है। ऐसे में आपके ऊपर दोष लग सकते हैं। बगैर हाथ पैर धोकर बिस्तर पर लेटना पूरे घर में बीमारी को बढ़ावा देने के बराबर है, इसीलिए हो जाए सतर्क। दोस्तों नंबर थ्री, एक सुखी जीवन जीने के लिए हमेशा परिवार को इस बात का ज्ञान होना चाहिए कि रात को सोने से पहले आपको दूध जरूर पीना चाहिए और ये काम आप सोने से आधा घंटा पहले कर लें। रात के समय में रोजाना हल्का गुनगुना दूध पीना शरीर के लिए अमृत के समान माना जाता है। इसीलिए आप बिना दूध पिए ना सोएं, क्योंकि इससे शरीर को जरूरी पोषक तत्व मिलते हैं। दोस्तों नंबर फोर, आप सोने से पहले अपने दिन भर का आकलन कर लें। आज आपने क्या किया, कितना किया, क्या गलत किया, क्या नहीं करना चाहिए था, ये सब बातें रोजाना सोने से पहले अपने पूरे दिन का आकलन करना बुद्धिमत्ता कही जाती है। इससे आपको अपनी गलतियों, कमियों और बुराइयों का पता चलता है। इसीलिए आप ये काम जरूर करें और फिर सुबह की शुरुआत ठीक तरह से करें। दोस्तों नंबर फाइव, विज्ञान ने पूरी तरह से दावा कर दिया है कि अगर घर से बीमारियों को दूर भगाना है तो रात के झूठे बर्तन और नल से टपकता हुआ पानी कभी किचन में ना होने दें। ऐसा करने से भयानक कीड़े मकोड़ों का बसेरा हो जाता है। बर्तनों पर अपनी बीमारियों की छाप छोड़ जाते हैं, जिसके कारण पूरा घर बीमारी की चपेट में आ जाता है। पैसा भी पानी की तरह बह जाता है। इसीलिए हो जाएं सतर्क और हमेशा ध्यान रखें कि बहता हुआ पानी और किचन में झूठे बर्तन कभी ना छोड़ें। तो दोस्तों धन्यवाद।